Hello friend, welcome back to the my YouTube channel ERT solution. दोस्तों आज की इस वीडियो में जैसे आपको नाम दिख रहा है font change in Excel using two three four. जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। आज हम आपको font चेंज करना सिखाएंगे टू थ्री और फोर का यूज करके। तो वीडियो की स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको किसी भी सेल को बोल्ड करके दिखाते हैं। आप किसी सेल में जाइए और वहाँ पर आपको क्या प्रेस करना है, CTRL+2। तो आप देखेंगे जिस सेल को आपने सेलेक्ट किया था वो बोल्ट हो गया है। अगर आपको इस फॉन्ट को हटाना है तो आपको क्या करना होगा, उसी पर एक बार और प्रेस कर देना है CTRL+2, आपका ये बोल्ट हट जाएगा। अभी तक आपने इसके पहले कंट्रोल प्लस बी का यूज किया होगा कभी भी बोल्ड करने के लिए, लेकिन आज ये एक न्यू ट्रिक है जिसके थ्रू आप चेंज बोल्ड का फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने सेकेंड टॉपिक कि हमें इटैलिक में करना होगा तो क्या करते हैं। यहाँ पर इटैलिक में अगर आपको चेंज करना होगा तो इटैलिक में सबसे पहले किसी सेल पर जाएंगे और वहाँ पर हम क्या करेंगे, CTRL+3 का यूज करेंगे। करके दिखाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर आपको जैसे CTRL+3 आप यूज करेंगे आपका इटैलिक में हो जाएगा। अगर आपको बैक चाहिए तो आप CTRL+3 दबाएंगे, फिर से ये अपने, अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। तो इटैलिक के लिए हम क्या यूज किए, CTRL+3, या तो हम इसके लिए पहले यूज करते थे control plus B, sorry control plus I. अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की फोर का यूज कहाँ करेंगे। तो फोर का हम कंट्रोल के साथ वहाँ पे यूज करेंगे अंडरलाइन के लिए। जी हाँ, CTRL+4 अगर हम प्रेस करेंगे तो जो भी हम सेल सेलेक्ट करेंगे उसके नीचे अंडरलाइन हो जाएगा। चलिए हम करके दिखाते हैं। यहाँ पर CTRL+4, CTRL+4 के अलावा हम एक चीज़ और यूज कर सकते हैं, CTRL+U, जो हम पहले यूज करते आए हैं, लेकिन एक न्यू है यहाँ पर आपका CTRL+4। तो ये है आसान तरीका आपके फॉन्ट को बोल्ड करना, इटैलिक करना या अंडरलाइन करना हो तो ये आप कंट्रोल के साथ टू थ्री और फोर का यूज करके कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा। Thank you for watching my video.